मेरे प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसी जानकारी बताने वाला हूं जो जल्दी से हर कोई वकील नहीं बताता है कि आपको अगर Divorce का केस फाइल करना है, Divorce का केस डालना है या फिर डाल चुके हैं तो उसके साथ में आपको कौन सा केस डालना चाहिए जिससे आपका कोई भी नुकसान ना हो, फ्यूचर के अंदर आपका फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो कौन सा केस है और किस तरीके का क्या प्रोसीजर है, ये कंप्लीटली जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। पर आपको करना क्या है, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना है, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आप खुद समझदार हैं, आपको अच्छे से पता है, कभी भी आधे अधूरे ज्ञान से जानकारी समझ में नहीं आती है, इसलिए पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना होगा। और ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अब तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो welcome दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra. तो दोस्तों, यहाँ पे पति को Divorce क्यों लेना पड़ता है? पति मजबूर हो जाते हैं, पत्नी इतनी तंग कर देती है, इतनी परेशान कर देती है कि पति के पास में और कोई विकल्प नहीं होता है Divorce सिवाय। पति को मजबूरन Divorce तो लेना ही पड़ेगा। अगर Divorce नहीं लेंगे तो पति अपनी लाइफ को आगे कैसे बढ़ाएंगे, अपनी लाइफ के अंदर कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे अंतिम विकल्प पति के पास में Divorce का ही होता है। पर यहाँ पे Divorce का केस डाल के भी पति बुरी तरह से फंस जाते हैं, क्योंकि सामने से उनके ऊपर कई सारे केस भी आ जाते हैं। पति हर जगह पे गलत दिखाई देते हैं कि ये पत्नी को नहीं रखना चाहते हैं, इस वजह से इन्होंने Divorce का केस फाइल किया है। तो यहाँ पे पति अगर एक काम कर लेते हैं, Divorce के केस के साथ में ये केस भी डाल देते हैं, ये काम भी कर लेते हैं, तो पति को कहीं पे कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। पति का फ्यूचर पूरी तरह से सिक्योर रहने वाला है। हमेशा पत्नी की ही गलती मानी जाएगी, पति की कोई भी गलती नहीं मानेगा, पति का बस फायदा ही फायदा है। दोस्तों, मैं तो रोज ऐसे मामले प्रैक्टिकली कोर्ट के अंदर देखता रहता हूँ। पति के द्वारा कोई भी एक्शन लिया जाता है, चाहे पति के द्वारा कभी भी कोई भी एक्शन लिया जाए, किसी भी समय के ऊपर लिया जाए, या फिर पत्नी के तुरंत अलग होने के बाद में लिया जाए, या फिर लेट लिया जाए, यानी कि देरी से लिया जाए, तब पत्नी क्या करती है, अगर कोई भी केस नहीं कर चुकी है तो पत्नी पति के एक्शन लेते ही, पति के केस करते ही सामने से कई सारे केस कर देती है। अब पति तो एक केस करते हैं पर सामने से कई सारे केस आ जाते हैं, जैसे आईपीसी 498 का आ जाता है, डीयू का आ जाता है, मेंटेनेंस का आ जाता है और अन्य भी कई सारी धाराएं पत्नी लगवा देती है। तो यहाँ पे कई सारे केसों का सामना पति को करना पड़ जाता है और हर जगह पे पति की ही गलती दिखाई देती है कि पति उस पत्नी को नहीं रखना चाहते हैं, इस वजह से पति का हर केस के अंदर नुकसान होता है। पुलिस 498 केस के अंदर पति को टॉर्चर करती है, परेशान करती है। जब मामला कोर्ट के अंदर जाता है तो कोर्ट के अंदर भी पति को बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसी तरीके से डीयू का केस अगर कोर्ट के अंदर चलता है तो पति के ऊपर मेंटेनेंस लग जाता है, पत्नी को कई सारे अधिकार मिल जाते हैं। 125 सीआरपीसी के केस के अंदर भी पत्नी का मेंटेनेंस बन जाता है और अन्य धाराओं के केस के अंदर भी पति को प्रताड़ना झेलनी पड़ती है, परेशानियां उठानी पड़ती है। तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर पति Divorce का केस डाल रहे हैं या फिर डाल चुके हैं और पत्नी ने अगर अभी तक कोई भी केस नहीं किया है या फिर कर चुकी है तो एक काम पति जरूर कर ले। ये काम कौन सा है? ये काम कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, बिल्कुल छोटा सा काम है, बड़ी आसानी से ये काम आप कर सकते हैं। तो ये काम है पति को एक एप्लीकेशन देना है। ये एप्लीकेशन पति थाने के अंदर भी दे सकते हैं, जो पति के आसपास थाना है वहाँ पे, या फिर पति ये एप्लीकेशन एसएसपी या फिर एसपी ऑफिस के अंदर भी दे सकते हैं, या फिर पति इस एप्लीकेशन का काम जो पति के आसपास कोर्ट है वहाँ पे किसी वकील के माध्यम से भी करवा सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन कौन सा होगा? ये एप्लीकेशन होगा साइलेंट एप्लीकेशन, यानी कि एक सूचना देनी है वहाँ पे कि ऐसा आपके साथ में हो सकता है, आपकी पत्नी आपको छोड़ के जा चुकी है, उसकी तरफ से आपको बार-बार धमकियां मिल रही है, वो आपको फंसा सकती है, आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है, आपके ऊपर झूठे केस डाल सकती है। तो इस एप्लीकेशन के अंदर आपको सारी मेन मेन बातें लिखनी है, प्रमुख बातें लिखनी है, जो भी आपके साथ में गलत किया गया है पत्नी के द्वारा। तो ये सारा मैटर अगर आप इसके अंदर लिख देंगे, पहले ही सूचना दे देंगे, और फिर अगर बाद में पत्नी केस करती है तो आपका काफ़ी हद तक उन केसों के अंदर बचाव हो जाएगा कि आप तो पहले ही सूचना दे चुके हैं कि ये पत्नी की रणनीति थी, ये प्लानिंग थी, वो आपको फंसाने के लिए पहले ही बोल रही थी। तो ये सब बातें आप एप्लीकेशन के माध्यम से लिख कर दे देंगे तो आपका बचाव हो जाएगा, आपका पलड़ा भारी हो जाएगा। और ध्यान रहे, ये एप्लीकेशन केवल साइलेंट तौर पे ही देना है, पत्नी को पता नहीं चलना चाहिए कि ऐसा कोई एप्लीकेशन आपने दिया है, ऐसी कोई सूचना आपने पहले ही दे के रखी है। तो ये काम पति Divorce का केस डालने से पहले कर देते हैं, पत्नी के केस करने से पहले कर देते हैं, तब पति का कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है, पति का हमेशा फ़ायदा ही फ़ायदा होने वाला है। और फिर भी अगर पति Divorce का केस डाल चुके हैं, पत्नी केस कर चुकी है, तब भी अगर ये काम करते हैं तब भी पति को काफ़ी हद तक फ़ायदा मिल जाएगा। तो ये जानकारी आपके अच्छे से समझ में आ गई होगी। इस मैटर के अंदर विस्तृत जानकारी के लिए और भी अगर आपकी किसी भी तरीके की कोई भी कानूनी समस्या है तो उसकी जानकारी के लिए स्क्रीन के ऊपर मेरे व्हाट्सअप नंबर शो हो रहे हैं, इसके ऊपर व्हाट्सअप मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक करवा के डायरेक्टली मेरे से कॉल के ऊपर बात कर सकते हैं। अपने किसी भी तरीके की कोई भी कानूनी समस्या है तो उसका समाधान मेरे से जान सकते हैं। तो अभी तो आपको वीडियो को लाइक करना है और शेयर भी करना है जो और लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।